छात्रों गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। आप लोग कैसे हैं मेरे दोस्त? गुड मॉर्निंग, आप सभी को गुड मॉर्निंग। आप लोग कैसे हैं? आप लोग अच्छे होंगे, उम्मीद कर रहे हैं आप लोग स्वस्थ होंगे, आप लोग मस्त भी होंगे। आप सभी का आपके अपने channel SM wale में आप सभी विद्यार्थी का स्वागत है, तहे दिल से स्वागत है, तहे दिल से शुक्रिया है कि आप इतने प्यार देते हैं, अच्छे से पढ़ाई करते हैं, इसके लिए बहुत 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 शुक्रिया है आपको। चाहेंगे तो पूरे reasoning का संपूर्ण कोर्स यूट्यूब के माध्यम से आप पढ़ सकते हैं। तो हम उम्मीद कर रहे हैं कि आप लोग को पीछे जितने भी क्लास तीन चार पांच जो क्लास लिए गए होंगे वो आपको बिल्कुल ही समझ में आओगा, वो भी आसान तरीका से समझ में आओगा। तो आज हम लोग अल्फाबेट का एक नया टाइप स्टार्ट करेंगे और ये नया टाइप में हम लोग पढ़ेंगे। अल्फाबेट का ये नया टाइप स्टार्ट होगा। देखिए इसमें क्या है, अंग्रेजी वर्णमाला को जब विपरीत कर दिया जाए और फिर दाएं से पूछे फिर बाएं से पूछे तो आप क्या करोगे। तो आइए इस टाइप में हम लोग आगे पढ़ते हैं। विपरीत क्रम पर आधारित, यानी विपरीत क्रम पर आधारित, थोड़े ध्यान से समझो। विपरीत क्रम क्या हो गया, विपरीत में जब लिखोगे तो विपरीत कहने का मतलब हो गया कि इधर से अब विपरीत हो जाएगा। यहां से Z Y X W V, V के बाद यू एस, सॉरी यू के बाद टी। भाई उल्टा लिख रहा है तो थोड़ा सा उल्टा लिखने में थोड़े परेशानी उत्पन्न होंगे आपको भी, घर पे लिखोगे तो। हमको नहीं होगा, हम तो इतना उल्टा सीधा कर दिए कि हमें तो कोई परेशानी नहीं होगा, लेकिन आपको थोड़ा सा उल्टा सीधा करने में परेशानी होगा, तो गड़बड़ाना नहीं है भाई। कोई भी नया काम करो तो कोई भी नया काम करेंगे तो थोड़ी सी तो परेशानी आएगा, चाहे जो भी काम करो। तो ये नया काम आपके लिए तो थोड़े से परेशानी आएंगे ना उल्टा लिखने में। आप बचपन में एबीसीडी या शुरू से पढ़ाया गया, आपको उल्टे से पढ़ने में थोड़े से परेशानी होंगी, फिर भी नहीं गड़बड़ाना है। आप जितने भी छात्र हो एकदम बिल्कुल ही आसान तरीके से समझ जाओगे। देखो हम लिख रहे हैं ना, Z Y X W V U T S R Q P O N M, N M के बाद एल, एल के बाद K, J I H G F E D C B A. अब इधर से पढ़ो, A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. आप कभी आप भी घर पे बैठ करके अपोजिट से लिखना तो देखेंगे आप लिख पा रहे हो कि नहीं, आपको पता चल जाएगा कि आपको ए बी सी डी कितना याद है। ठीक है, आप पीछे से कभी लिख करके देखना ना, आप पे तो लग रहा होगा कि बहुत आसान है, आपने पीछे से लिख दिया। कभी आप भी लिख करके अभी अभी बैठ करके चेक करो बेंच पे, आपको पूरे पते चल जाएंगे कि कितना आसान है।
तो आइए, थोड़ा आसान है लेकिन फिर भी आप लिख करके थोड़ा चेक करो कि हम लिख पा रहे हैं कि नहीं, तब तो मजा आएगा। आ जाओ थोड़े। यही क्या विपरीत क्रम पर आधारित, यानी अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत से जब लिखिएगा तो ये आपका बाएं होगा और ये आपका दाएं होगा। बाएं दाएं तो कभी चेंज होने वाला नहीं है। आप अंग्रेजी वर्णमाला को बदल दो, ये बदल जाएगा, उल्टा करो उल्टा हो जाएगा, सीधा करो सीधा हो जाएगा। ये सारे लेटर आपस में कोई भी बदल सकते हैं, लेकिन आपका बाएं और आपका दाएं ये कभी बदलने वाला नहीं है। बाएं इधर इंड होगा, दाएं इधर इंड होगा। बाएं से बोलेंगे तो इधर से चलेंगे और दाएं से बोलेंगे तो इधर से चलेंगे। ये कभी नहीं बदल सकता है, ये कांस्टेंट है, ये स्थिर है, ये कभी नहीं बदल सकता है। आप पूरे बीच में लेटर को आपस में चेंज कर लो, उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन बाएं दाएं आपका बदलने वाला नहीं है। तो यहां पर बोला है अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिख दिया जाए। भाई विपरीत क्रम में तो लिख ही दिए हैं। अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिख दिया जाए तो बाएं से सातवां अक्षर कौन सा होगा? यानी बाएं से सातवां अक्षर कौन सा होगा? यानी बाएं तो ये है, यहां से सातवां अक्षर बताना है। एक दो तीन चार पांच छह सात, यानी बाएं से सातवां पूछ रहा है कि बाएं से सातवां अक्षर कौन है, तो आपका आंसर जाएगा कि सर बाएं से सातवां अक्षर जो है वो आपका टी है। बाएं से सातवां अक्षर जो है आपका टी है। आप देख भी रहे हो कि ये बाएं से सातवां अक्षर है। यही सेकंड क्वेश्चन है कि यदि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिख दिया जाए तो बाएं से पंद्रहवां अक्षर कौन है? तो बाएं से पंद्रहवां अक्षर कौन है? सात के बाद आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, यानी बाएं से जो पंद्रहवां अक्षर है वो आपका कौन सा है? पंद्रहवां अक्षर बाएं से जो है वो आपका एल है। आपका आंसर जाएगा एल, इसमें आंसर जाएगा एल। देख लीजिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, पंद्रह पर एल है। लेकिन भाई बनाएंगे कैसे? आप देखो कभी भी बाएं पूछे ना, बाएं को काट करके आप दाएं से स्थान निकालो, आंसर आ जाएगा। बाएं से आपका पूछा था सातवां अक्षर, तो जो बाएं से सात होता है वो लेफ्ट से क्या होता है? लेफ्ट से आपका बीस होता है, आंसर आ जाएगा टी। आपसे यहां भी पूछा था बाएं से, लेकिन बाएं को काट दो, आप दाएं से स्थान निकाल दो। ये बाएं से पूछा था कि बाएं से कौन सा अक्षर पंद्रह, आपको राइट से पंद्रह बताना है। तो राइट से तो पंद्रह लेटर याद नहीं है, तो इस राइट को लेफ्ट में बदल दोगे बारह, और बारह पर कौन आता है? एल। आपका आंसर जाएगा एल। इस तरीका से आप क्वेश्चन को सॉल्व करोगे। जब हमारे अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत किया है तो बाएं देगा तो इसको काट के दाएं लिखेंगे, दाएं देगा तो उसको काट के बाएं लिखेंगे, बाद बाकी कुछ भी पूछे आंसर तैयार, बाद बाकी कुछ भी पूछे आंसर तैयार। और नहीं तो आपको दो दो तरीका इस क्वेश्चन का बताते चलेंगे, आप दोनों तरीका समझना, जो आपको बेस्ट लगे वैसे ही आप पढ़ना, कोई भी तरह से आपको परेशानी उत्पन्न नहीं होने वाला है। आप मेरे साथ बोर्ड पे बनो, ये बहुत ही आसान टाइप है, आप देखते रहो, बिल्कुल पूरे समझ में आ जाएंगे आपको।
करे अंग्रेजी वर्णमाला में, करे अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिख दिया जाए तो बाएं से सातवां अक्षर विपरीत जब लिखोगे तो A to Z, A to Z, ये आपका बाएं हो गया और ये आपका हो गया दाएं, ये आपका बाएं हो गया, ये आपका दाएं। तो अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो बाएं से सातवां यानी जेड तरफ से सात। तो जेड तरफ से किसी का स्थान निकालना होता है तो जेड तरफ से किसी का स्थान निकालना होता है तो 27 में से घटा दिया जाता है। तो 27 में से 7 घटा दो तो 20 आ जाएगा, यानी कि जो जेड तरफ से सातवां होगा वही ए तरफ से बीसवां होगा। जो जेड तरफ से सातवां होगा, जो जेड तरफ से सातवां होगा, जो जेड तरफ से सातवां होगा वही ए तरफ से 20 होगा। तो कभी भी आपका जेड तरफ से कोई स्थान निकालना हो तो तुरंत उसको 27 में से घटाइए, जो अगला आएगा वो आपका ए के तरफ से स्थान आ जाएगा। एक तरफ से स्थान कौन आता है, 20 आंसर तैयार। एक तरीका ये हो गया। दूसरा तरीका आपसे बोला है बाएं, तो इसको काट लो, दाएं लिख लो, बाएं को काट लो। क्यों काट लो भाई? क्योंकि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत किया तो आप भी तो विपरीत कर दिए, बाएं दिया है तो बाएं का विपरीत कर दिए दाएं, आंसर हो गया। तो दाएं से सातवां जो होता है वही लेफ्ट से आपका बीसवां होता है और लेफ्ट से बीस पर आपका टी आता है, लेफ्ट से बीस पर आपका टी आता है। तो कहीं ना कहीं आप समझ गए होंगे। आगे हम लोग बढ़ रहे हैं, इसका आंसर आपका टी जाएगा। अंग्रेजी वर्णमाला में अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिख दिया जाए तो बाएं, तो इसका भी आप विपरीत लिख दो, बाएं का आप दाएं लिख दो, बाएं का आप दाएं लिख दो। दाएं से पंद्रह बताना है तो जो दाएं तरफ से पंद्रह लेटर पर होता है वही बाएं तरफ से बारह पर होता है और बारह पर आंसर आपका एल आएगा। एक और तरीका है, आप ऐसे लिख लो, थोड़े से ऐसे कॉपी में कर लेना, और बोला है बाएं से पंद्रहवा यानी जेड तरफ से जो पंद्रहवा आता है आप वही एक तरफ से स्थान निकाल दो, सत्ताईस में से पंद्रह घटा दोगे बारह, और बारह पर कौन आता है तो एल। तो ऐसे भी करके आप कर सकते हो, विपरीत लिख के जेड के तरफ से पंद्रह बताना है तो आप उसका स्थान ए के तरफ से निकालो, आप उसका स्थान, कभी भी आपको जेड के तरफ से कोई स्थान निकालना हो ना, उसको आप सत्ताईस में से घटा दो, वह ए के तरफ से बदल जाता है। किसी भी लेटर का जेड के तरफ से अगर आपको स्थान बताना है, किसी भी लेटर का आपको जेड के तरफ से स्थान बताना है तो आप जेड के तरफ से अगर बताना होगा तो उसको तुरंत सत्ताईस में से घटाइए, आपको ए के तरफ से आ जाएगा। और ए के तरफ से सारे लेटर का स्थान आपको याद करवा चुके हैं। ए के तरफ से पंद्रह पर कौन आएगा, ए के तरफ से बारह पर कौन आएगा, ए के तरफ से सबका याद करवाए हैं शुरू से ए के तरफ से। तो कभी भी कहीं भी क्वेश्चन में अगर किसी का जेड से स्थान निकालना है उसको तुरंत सत्ताईस में से घटाइए, ए से स्थान आ जाएगा और ए से स्थान सबका आपको याद है। जेड से सात बत, जेड से पंद्रह बताना था तो वही ए से आपको बारह बताना है, ए से बारह पर एल आंसर आता है, आपका एल आंसर जाएगा। ठीक है, आप ऐसे बताना। आपको इस क्वेश्चन का दो दो आंसर बता रहे हैं, दो बताने का तरीका बता रहे हैं, आपको जैसे अच्छा लगे आप बता देना। पहला कह रहा है अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिख दिया जाए तो बाएं, तो इस बाएं को काट करके दाएं लिख दो, और दाएं से बारहवां अक्षर बताना है के बाएं छठा अक्षर। दाएं से, अब आप इसको केवल काट लो, इसको क्या काट लिए, दाएं से पहले दो डाटा दिया हुआ ना। यदि अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से बारहवां विपरीत क्रम में लिख दिया जाए, अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिख दिया जाए तो बाएं से बारहवां के बाएं छठा, तो आपको तो बताया गया है कि जब बाएं से बाएं रहेगा तो घटाना है। आपको एक बार फिर पीछे बता दे रहे हैं, पीछे के क्लास में बता रहे हैं, लेफ्ट से लेफ्ट रहेगा तो घटेगा, राइट से राइट रहेगा तो घटेगा, लेफ्ट राइट रहेगा तो जुटेगा, राइट लेफ्ट रहेगा तो भी जुटेगा। अगर लेफ्ट से लेफ्ट है, पहले वाला लेफ्ट है तो लेफ्ट से ही स्थान ढूंढना है, राइट से राइट है, पहला राइट है तो राइट से स्थान ढूंढना है, लेफ्ट राइट है तो पहले अगर लेफ्ट होगा तो लेफ्ट से स्थान ढूंढना है, राइट लेफ्ट है तो आपको राइट से स्थान ढूंढना है। ये पीछे के क्लास में पूरे पढ़ा दिए हैं, जब तक आप पीछे वाला क्लास नहीं देखोगे आगे तो बिल्कुल ही समझ में नहीं आएगा, और ये देखने से कोई मतलब नहीं है, इसलिए आप लोग पीछे का क्लास देखिएगा तो और बेहतरीन तरीका से आपको समझ में आएगा कि कब जोड़ते हैं कब घटाते हैं। जब दोनों सेम रहेगा तो घटाएंगे, जब दोनों विपरीत रहेगा तो जोड़ेंगे। तो अभी देखो ये बारह है छह है तो फाइनल रिजल्ट छह आया, लेकिन लेफ्ट आया है ना, अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में किया गया है तो बाएं तरफ से आया है, लेफ्ट के तरफ से आया है ना, तो आप देख लो जेड के तरफ से, और ये हो गया तो इधर आपका हो गया बाएं, और बाएं तरफ से आपका स्थान जो बताना है वह बाएं तरफ से आपका छठा बताना है। तो जो बाएं तरफ से छठा होगा आपको बाएं तरफ से जेड के तरफ से एक स्थान बताना है, तो 27 में से 6 घटा लो 21, और 21 पर आता है यू, आ कहीं ना कहीं आंसर दिया होगा यू। एक तरीका हो गए ऐसे जेड और ए लेख करके, ताकि आपको ना ये दिमाग में रहे कि जेड तरफ से स्थान बताना है, जेड तरफ से स्थान बताना है। तो जेड तरफ से बताना होगा तो 27 में से जो भी बताना होगा उसको घटाइए, 21 आ गया तो 21 का स्थान जो बताना है ए तरफ से बताना है, और ए से इक्कीसवां पर कौन आता है, ए से इक्कीसवां पर आपका यू आता है। एक तरीका हो गया। दूसरा तरीका, अगर इसको आप नहीं बनाना चाहते हो, इसको नहीं बनाना चाहते हो, ठीक है, ये लेफ्ट में आया है, इस तुरंत रिजल्ट को आप बदल दो राइट। आप कहोगे सर राइट क्यों बदल दिए, तो ये जब हमारे अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत किया तो हम इसको भी विपरीत कर चुके हैं, लेफ्ट को राइट कर दिए हैं। तो किसी का भी आप स्थान राइट से बताओ, जो आपको ओरिजिनल वर्णमाला होता है, जो ओरिजिनल वर्णमाला होता है ए से जेड, ए से जेड, क्योंकि आप यहाँ विपरीत था तो यहाँ विपरीत कर दिए, तो आप ओरिजिनल अब डाटा से आप जो ए से जेड होता है, अब आप ओरिजिनल डाटा से राइट से छठा बताइए। तो ओरिजिनल डाटा तो ए से जेड होता है ना, अब आपको राइट से छठा बताना है, तो राइट से छठा के मतलब हो गए लेफ्ट से आपका इक्कीसवां, आपका लेफ्ट से इक्कीसवां पर कौन आता है, तो लेफ्ट से इक्कीसवां स्थान पर आपका कौन आएगा, यू। ऐसे भी आप कर सकते हैं, दोनों तरीका है आपको बताने का।
जैसे आपको अच्छे लगे वैसे आप क्वेश्चन को डील कर सकते हो, हम दोनों ही तरीका बताएंगे। अब देखिए, अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिख दिया जाए तो बाएं यानी लेफ्ट से अठारहवां अक्षर के बाएं नौवा यानी लेफ्ट नाइन आ गया, इसको काट के लेफ्ट को बदल दो, आपका विपरीत क्रम किया गया है, आप भी विपरीत कर दो। नौ से राइटवा बताओ तो जो नौ से राइट होता है सत्ताईस में से नौ घटा दोगे अठारह आता है और अठारह पर आपका आर आएगा, ये आंसर हो जाएगा, आर आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर? आप देखते रह जाओ, आपको दोनों ही बता देंगे ना, आप बोर्ड पे बने रहो। अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो लेफ्ट से बाईसवा, लेफ्ट से बाईसवा के बाएं, बाएं से बाईसवा के बाएं चौदहवा आपका कौन सा होगा, आठ आया है। एक तरीका है कि इसको आप कैंसिल करके इसको राइट में बदल दो, राइट से आठ बताना है। राइट से आठ का मतलब हो गया सत्ताईस में से आठ जाएगा तो उन्नीस, और उन्नीस पर आता है एस। और नहीं इसको काटोगे, इस लेफ्ट को नहीं काटोगे, आप कहोगे कि लेफ्ट से बताएंगे तो आपको जेड से ए यानी इधर हो गया बाएं, और बाएं की तरफ से आपको स्थान जो बताना है आठवां बताना है, तो जो बाएं तरफ से आठवां होता है वही आपका ए, जो जेड के तरफ से आठवां होगा वही ए के तरफ से इक्कीसवां होगा, और ए के तरफ से इक्कीस, सॉरी ए के तरफ से उन्नीसवां होगा, और ए के तरफ से उन्नीसवां आपका जो होगा एस होगा। आप विपरीत में लिख लो, और विपरीत में लिखने के बाद बाएं से रिजल्ट आया था आठ, बाएं से रिजल्ट आया था आठ, तो हम बाएं से आठवां बताएं तो जेड के तरफ से आठवां बताने के लिए हमको सत्ताईस में से आठ घटा देंगे तो उन्नीस, ए के तरफ से उन्नीस होगा तो ए के तरफ से उन्नीस एक। दूसरा, आप विपरीत किए थे, आप विपरीत में कर दिए, लेफ्ट रिजल्ट था आप राइट में बदल दिए, तो जब आप राइट में बदल दिए ना, आप खुद विपरीत वहां कर दिए ना, तो इसका मतलब हो गया कि आप विपरीत कर दिए हो, इसको आप बदल दिए हो। तो ये वाला जो डाटा बताना होगा ना, ये ओरिजिनल डाटा से बताना होगा जो पहले का है। तो इधर से राइट बता दो उन्नीसवां कौन है, इधर से राइट जो आपका है आठवां कौन है, तो इधर से राइट आपका आठवां जो होगा वह इधर से उन्नीसवां होगा, इसीलिए फिर भी आपका आंसर एस आएगा। ठीक है, जब यहां पर चेंज करोगे तो ये नहीं चेंज होगा, और जब यहां चेंज नहीं करोगे तो ये तो उल्टा लिखना पड़ेगा, क्योंकि आपने लेफ्ट को राइट में बदल दिया तो अब इसको चेंज नहीं करना है, क्योंकि यहां विपरीत था तो आप भी यहां विपरीत कर दिए तो फिर इसको चेंज मत कीजिए ना। तो आप दोनों तरीका से, नहीं तो आप इसको इसी से आंसर देना चाहते हो, आप नहीं चेंज करना चाहते हो लेफ्ट से, तो फिर ये डाटा नहीं लगेंगे। अब फिर आप इसको ऐसे लिखना होगा जेड से ए, और आपको लेफ्ट से बताना है आठवां, यानी कि जेड के तरफ से जो आठ होगा वही ए के तरफ से उन्नीस होगा, क्योंकि आठ और उन्नीस मिलके सत्ताईस बनता है, तो उन्नीस पर कौन आ जाता है एस, तो आंसर आपका हो जाएगा।
तो हम तो दोनों ही तरीका बता रहे हैं, जैसे आपको अच्छा लगे। उल्टे क्रम में लिख दिया जाता बाईं से दसवां, यानी लेफ्ट से दस, ठीक है। के बाईं पांचवा अक्षर कौन होगा, के बाईं पांचवा अक्षर कौन होगा, यानी बाईं पांचवा अक्षर कौन होगा। तो पांच में से पांच पांच, आप देख लो जेड से लिख लो ए, और ये आपका बाएं है, जो जेड के तरफ से पांचवा आएगा वही इस तरफ से आपका बाईसवा आएगा, क्योंकि बाईस और पचास पांच मिलकर के दोनों सत्ताईस होता है, और बस बाईस पर कौन आता है तो भी आंसर आ जाएगा, आपका भी आंसर आ जाएगा। काय लिए उल्टा करोगे, दो सेकंड है, जेड ए लिख लो, क्या दिक्कत है भाई। लिख रहे हैं इसलिए ताकि बच्चे कंफ्यूज ना हो, नहीं तो हमको बनाना होगा तो हम ऐसे ही बना। अंग्रेजी वर्ण बाईं से बाईसवा, लेफ्ट से बीसवा अक्षर के बाईं दसवां अक्षर कौन सा होगा, बीसवा अक्षर के बाईं दसवां, यानी दस गया, यानी कि जेड से लिख लो ऐसे ए, और जेड के तरफ से जो दस बताना है, ये बाएं है ना, ये बाएं है, तो ये बाएं से जो दस बताना है वहीं इधर से आपका सत्रह होगा, ताकि दस सत्रह मिल करके सत्ताईस, तो ए के तरफ से सत्रह पर कौन आता है, क्यू आंसर। अंग्रेजी वर्णमाला में बाईं ओर से अठारहवां अक्षर के बाईं बारहवां, यानी कि अठारह में से बारह जाएगा तो छह, तो जो जेड के तरफ से आपका छह होगा ना, जो जेड के तरफ से आपका छह होगा ना, वही इस तरफ से आपका इक्कीस होगा, क्योंकि इक्कीस छह दोनों मिलके यहाँ पर सत्ताईस बनाएगा, तो ए के तरफ से इक्कीस स्थान पर कौन आता है, यू आंसर हो जाएगा, यू आंसर हो जाएगा, ठीक है। करे अंग्रेजी वर्णमाला को उल्टे क्रम में, उल्टे वर्ण अनुक्रम में बाईं ओर से, उल्टे अनुक्रम में बाईं ओर से छब्बीसवा, यानी लेफ्ट से छब्बीसवा के बाईं पंद्रहवा, यानी आपका यहाँ पर ग्यारह है, तो आपको जेड के तरफ से आपको ग्यारह बताना है, इधर से ग्यारह बताना है, तो जो इधर से ग्यारह होगा वही इधर से सोलह होगा, क्योंकि ग्यारह सोलह मिल करके सत्ताईस होता है, ग्यारह सोलह मिल करके सत्ताईस होता है, और सत्ताईस जो होता है तो सोलह पर आपका आता है पी, आंसर बता दिए पी। अगर आपको देखना होगा तो देख सकते हो भाई, Z Y X W V U S T हो गया। एस के बाद, सॉरी, इसके बाद पहले यू के बाद T S Q P N O, O के बाद पी ना आता है, P O N M L K J I H, यहां से लिखना पड़ेगा भाई, थोड़े ध्यान से समझो। जेड वाई एक्स डब्ल्यू, थोड़ा सा ऐसे भी प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है। Z Y X W V U S, V U के बाद टी, टी के बाद एस क्यू, सत्रह के बाद सोलह, सोलह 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 सोलह, पंद्रह, पंद्रह के बाद चौदह, चौदह के बाद तेरह, तेरह के बाद बारह, बारह के बाद ग्यारह, ग्यारह के बाद दस, दस के बाद नौ, नौ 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 के बाद आठ, आठ के बाद आपका आ जाएगा, आठ के बाद सात आ जाएगा, सात के बाद छः आ जाएगा, पाँच आ जाएगा, चार आ जाएगा, तीन आ जाएगा, दो आ जाएगा, एक आ जाएगा। आप देखो, आपको लेफ्ट से ग्यारह बताना है ना, ये आपका बाएं है, और इस बाएं से आपको ग्यारह बताना है। आप यहां पर पहुंच जाओगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस और एक, Z Y X W V U T S R यहाँ पर छूटा हुआ है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ये आपका ग्यारह आ गया। कौन? पी। इधर से ग्यारह आ गया, लेकिन यही पी जो है ना, यहां से देखिए कितना हो रहा है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, यानी यहां से सोलह। इस पी का स्थान दो तरफ से, यहां से आपका ग्यारह है और इसी पी का स्थान यहां से सोलह है, तो ग्यारह सोलह मिल के सत्ताईस। तो हमको इधर से जो स्थान पता नहीं है, इधर से तो सारा याद किए हैं ना, ए के तरफ से एक दो तीन, इसके तरफ से, इसीलिए जेड के तरफ से कभी स्थान अगर आपको पूछे पहला दूसरा चौथा पांचवा, तो आप जेड के तरफ से जब पूछेगा ना तो आप ए के तरफ से उसको बदल देंगे। ये ग्यारह पूछा था, हम इसको सोलह में बदल दिए क्योंकि ग्यारह सोलह मिलके सत्ताईस होता है, आपका आंसर दे दे रहे हैं और कोई काम दूसरा नहीं कर रहे हैं ना भाई। तो आप इसका आंसर देख लिए। अगला क्वेश्चन बता रहे हैं, ध्यान समझिएगा। कर यदि अंग्रेजी वर्णमाला में विपरीत क्रम में लिखा जाए तो बाएं से पच्चीसवां अक्षर के बाएं सातवां अक्षर को, बाएं से पच्चीसवां अक्षर यानी लेफ्ट से पच्चीसवां अक्षर के बाएं सातवां अक्षर सेम डायरेक्शन में घटाते हैं, के बाएं बारहवां अक्षर क्या होगा? तो उन्नीस तो छह आएगा ना भाई, उन्नीस घटा दिए ना, क्या होगा? तो आपको जेड के तरफ से, क्योंकि ये अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा गया, तो आप भी लिखो जेड के तरफ से ए लिखो, और इधर से आपको छह बताना है, तो जो इधर से छह होगा ना, जो इधर से छह होगा ना, ये बाएं तरफ से ए के जेड के तरफ से जो छह होगा वही ए के तरफ से आपको आपका मिलेगा इक्कीस। तो जो जेड के तरफ से छठा होगा ना, वही आपको ए के तरफ से इक्कीसवां होगा, इक्कीसवां पर आपका आंसर you आएगा। विपरीत क्रम में लिखा जाए तो दाएं से सत्रहवां अक्षर कौन सा होगा? दाएं से सत्रहवां, यानी आप विपरीत में लिखोगे जेड से ए, तो दाएं से सत्रहवां ये आपका दाएं है, और दाएं से सत्रहवां यानी ए के तरफ से सत्रहवां पर कौन आता है? क्यू। ये तो आसान चीज है क्योंकि ए के तरफ से सबका लेटर आपको याद है। जब आप विपरीत में लिखो तो जेड इधर होगा, ए इधर होगा, तो दाएं इधर से ही ना होगा, और ए के तरफ से सारे स्थान आपको याद है, ए के तरफ से सारे स्थान याद है क्योंकि अंग्रेजी वर्णमाले उल, उल्टा हो गए हैं, तो जहां जेड था वहां ए चला गया है और जहां ए है वहां जेड आ गया है। तो ए के तरफ से सत्रह, ए की तरफ से बारह, ए के तरफ से तेरह, ए के जगह ए की तरफ से पंद्रह, ए के तरफ से दस, ए के तरफ से पंद्रह, ए के तरफ से सत्रह, ये सारे स्थान आपको याद है, सारे लेटर ये याद करवा दिए हैं। ए की तरफ से अगर किसी का भी स्थान पूछे तो आप डायरेक्ट आंसर बता सकते हो। तो यही अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत में लिखा गया है, जेड से ए लिखा गया है, और दाएं से सत्रह बताना है। दाएं से सत्रह का मतलब ए के तरफ से सत्रहवां स्थान बताना है और ए के तरफ से सत्रहवां स्थान बताना है, आंसर क्यू जाएगा, आंसर आपका क्यू जाएगा। क्लियर?
अगला देखो भाई, कर अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो दाएं से पांचवा, यानी विपरीत में पहले लिख लो तो जेड के तरफ से ए, और इधर से पांचवा आपको सबको याद है, ए के तरफ से पांचवा आपका जो होता है वह ई होता है। कर अंग्रेजी वर्णमाला में विपरीत क्रम से लिखा जाए तो दाएं से बाईसवां अक्षर के दाएं, दाएं से बाईसवां अक्षर के दाएं चौथा अक्षर कौन होगा, के दाएं चौथा अक्षर कौन होगा, अठारह। और आप जानते हो कि ए के तरफ से अठारह अगर देखोगे तो आर आंसर जाएगा। अगला देखिएगा, ये तो आसान हो गया ना। करे यदि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो दाएं से, विपरीत क्रम में लिखा जाए तो दाएं से, बोल रहा है कि दाएं से सोलहवां अक्षर के दाएं बारहवां अक्षर, दाएं दाएं के केस में कैंसिल होगा तो आप जेड से ए लिखोगे और ये आपका दाएं कहलाएगा, और ये दाएं से मतलब दाएं मतलब ए कहलाएगा, और ए से चौथा अक्षर पूछ रहा है तो ए से चौथा अक्षर पे कौन आता है, डी। अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो दाएं से यानी कि राइट के तरफ से दाएं से उन्नीसवां अक्षर, दाएं से उन्नीसवां अक्षर के दाएं तेरहवां अक्षर कौन होगा, तो तेरह में से छह जाएगा तो छह बचेगा, और ए बी सी डी के तरफ से छठा पर कौन आएगा, एफ। अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो दाएं से चौदहवां अक्षर के दाएं नौवां अक्षर कौन होगा, पांच, और ए बी सी डी के तरफ से आपका आएगा ई। आंसर तैयार। करें अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो दाएं से सत्रहवां अक्षर के दाएं ग्यारहवां अक्षर कौन होगा, सत्रह में से ग्यारह जाएगा तो छह, और ए के तरफ से छह बताना है तो ए के तरफ से छह आपका एफ आंसर जाएगा, एफ आंसर जाएगा। अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो दाएं से चौबीसवां अक्षर के दाएं पांचवा अक्षर उन्नीस, ए के तरफ से उन्नीस कौन हो जाता है, एस हो जाता है। आंसर तैयार हो जाएगा। आप सभी लोग आंसर बताइए, जब तक हम यहाँ क्वेश्चन आ रहा तब तक तो आंसर आ जाना चाहिए। अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो दाएं से सोलहवां अक्षर के दाएं सातवां अक्षर यानी नौ, यानी ए के तरफ से नौ किधर आएगा, क्योंकि विपरीत में लिखे हो, ए के तरफ से नौ क्या आता है, ए के तरफ से नौ आई आता है, इसको आई बना लेना, आंसर टिक करना आई, यहाँ ऑप्शन गलत है। अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो दाएं से सोलहवां अक्षर के दाएं सत्रहवां सातवां अक्षर कौन सा होगा, सोलह में से सात जाएगा तो नौ, क्योंकि आप जेड है और यहाँ ए है तो ये दाएं कहलाएगा, और दाएं से जो ए के तरफ से नौवां अक्षर पर आता है वह आई आता है, जो आपके ऑप्शन में नहीं है, आई इसको सुधार कर लेंगे। यदि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो दाएं से छब्बीसवां अक्षर के दाएं बारहवां अक्षर कौन होगा, यानी राइट छब्बीस में से बारह घटा दोगे तो ये चौदह आ जाएगा, और राइट के तरफ से चौदह जो आएगा वो आपका एन आएगा, वह आपका एन आएगा।
अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो बाएं से चौदहवां अक्षर के दाएं ग्यारहवां अक्षर, यानी बाएं दाएं को जोड़ोगे तो ये पांच हो जाएगा और ये दो पच्चीस हो जाएगा। आप पहले उल्टा क्रम में लिख दो, आपको जो बाएं से पच्चीस बताना है वहीं आपको ए के तरफ से दो होगा, क्योंकि पच्चीस दो मिल के सत्ताईस होता है और ए के तरफ से दो जो होता है वो बी होता है। आंसर क्लियर। अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो बाएं यानी लेफ्ट से बारह के दाएं, यानी अलग अलग जब रहते हैं तो ये दोनों जोड़ देते हैं, बारह आठ बीस, लेकिन आपको जो बीस बताना है वो किस तरफ से बताना है, बाएं से। लेकिन कब, जब आप विपरीत में लिख दिए हो तो आपको बाएं तरफ से जो बीस बताना है वही ए के तरफ से, जो जेड के तरफ से बीस होगा वह ए के तरफ से सात होगा, क्योंकि दोनों मिलकर सत्ताईस होना चाहिए और सात पर आंसर आपका आंसर आएगा जी, और आपका राइट आंसर जो बनेगा वह जी बनेगा। करें अंग्रेजी वर्णमाला को अगर विपरीत क्रम में लिख दिया जाए तो बताइए बाएं से यानी लेफ्ट से नौवां अक्षर, बाएं से नौवां अक्षर के दाएं चौथा अक्षर, नौ चार तेरह आ जाएगा। आप लिख लो जेड के तरफ से ए, आप विपरीत में जेड के तरफ से जो तेरह होगा वही ए के तरफ से चौदह होगा और चौदह पर आपका एन आता है, आंसर तैयार। लिखोगे तो कंफ्यूजन नहीं होगा, दो सेकंड लिखने में लगेगा उल्टा, दो सेकंड लिखने में टेक्निक भी लिखने का पूरा एबीसीडी नहीं लिखना है, जेड ए लिख देना है। अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत में लिखा जाए तो अब पूरे को नहीं लिखना है, बस इधर ए था तो ए इधर चल गया, जेड इधर था तो बस ऐसे लिखना है। तो अगला बोला है लेफ्ट से पंद्रहवां अक्षर के राइट सातवां अक्षर, लेफ्ट राइट रहेगा तो जोड़ना है। आप स्टार्टिंग लेफ्ट से हुआ तो लेफ्ट से बताना है, ये आपका बाएं है और ये बाएं से आपका बताना है बाईसवा, तो जो बाएं से बाईस होगा वही इधर से पांच होगा, क्योंकि बाईस पांच सत्ताईस आता है, ई आंसर जाएगा। विपरीत क्रम में लिखा जाए तो लेफ्ट से छह और राइट से आपका है आपका कितना ग्यारह, ग्यारह छह सत्रह, यानी कि जेड के तरफ से सत्रह बताना है, तो जो जेड के तरफ से सत्रह होगा वही ए के तरफ से दस होगा, क्योंकि सत्रह दस मिलके सत्ताईस, आंसर जे, आंसर जे। क्योंकि यहाँ पे जो स्थान आना चाहिए वो दोनों के तरफ से, एक तरफ से सत्रह तो एक तरफ से दस आता है और एक के तरफ से दस आपको याद है, आंसर जे जाएगा। इतने ना प्रैक्टिस करा देंगे कि आपको कभी पूरे लाइफ में दिक्कत नहीं होगा। अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो राइट से नौवां अक्षर के लेफ्ट में नौवां अक्षर, नौ नौ अठारह। आप उल्टा लिख लो ना, जेड के तरफ से ए और दाएं, दाएं से अठारह बताना है। क्यों दाएं से अठारह बताना है? क्योंकि यहाँ दाएं से स्टार्टिंग हुआ है, तो ए के तरफ से अठारह आपको बताना है, तो बड़ा आसान काम है, आर आंसर जाएगा, आर आंसर जाएगा। अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो राइट से बारहवां के लेफ्ट चौदहवां, तो बारह चार टोटल छब्बीस होते हैं। अगर आप जेड के तरफ से ऐसे उल्टा लिख दिए और इधर से आपको छब्बीस बताना है तो ए के तरफ से छब्बीस पर कौन आता है, जेड आपका आंसर जाएगा, जेड आपका आंसर जाएगा।
करें अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो राइट से तेरहवां अक्षर के लेफ्ट में दसवां अक्षर, यानी तेरह दस तेईस, यानी आप जेड के तरफ से ए के तरफ से लिख दो, ये आपका दाएं है और दाएं से आप तेईस बता दो तो ए के तरफ से तेईसवां स्थान पर कौन आता है, तो डब्ल्यू आंसर तैयार। अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो दाएं से चौथा अक्षर के बाएं आठवां अक्षर, यानी बारह होता है। आप पहले विपरीत में लिख लो ए से जेड और सॉरी विपरीत में लिखो जेड से ए और ये आपका दाएं है, ये दाएं है और दाएं से बारह पर बताओगे तो दाएं से बारह पर आपका कौन आता है, एल आंसर आपका जाएगा, एल आंसर आपका जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। करें अंग्रेजी वर्णमाला को, करें अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो दाएं से पांचवा अक्षर के बाएं पंद्रहवां अक्षर, पंद्रह पांच बीस होगा, राइट तरफ से बीस कौन होगा, टी आंसर जाएगा। अब यहां देखेंगे कौन सा अक्षर जी से उतना ही दूर है जितना कि टी एम से दूर है, तो टी आता है बीस पर, ये आता है तेरह पर, दोनों के बीच का अंतर सात है, दोनों के बीच का अंतर सात है, तो ये सात आता है और एक सात और जोड़ दीजिए, सात सात चौदह पर कोई आता है, एन आंसर जाएगा। क्योंकि देखिए सत्तर तेरह में, तेरह में और ये बीस में अंतर कितने का है, तो सात का है, एगो बीस पर आता है एगो तेरह पर, तो दोनों के बीच सात, तो उसी तरह ये जी है सात पर, तो सात में सात जोड़ोगे तो चौदह पर, तो एगो सात पर एगो चौदह पे होगा तभी ना दोनों के बीच का अंतर सात आएगा, तो इसीलिए एन जाएगा। कौन सा अक्षर यू और एन के बीच उतना ही रिलेशन रखता है, तो यू आता है इक्कीस पर और ये आता है छः चौदह पर, तो ये अंतर सात का है, तो एफ आता है छः और छः में सात जोड़ दोगे छः सात तेरह, आंसर तैयार हो जाएगा तेरह, आंसर तैयार हो जाएगा तेरह। कारण है टी आता है तेरह पर और एम आता है तेरह पर और टी आता है बीस पर, अंतर सात का है। उसी तरह जी एक लेटर है और एक और ऐसा लेटर लीजिए जिसके बीच का अंतर सात आ जाए, तो एक सात पर ये आता है, सात जोड़ दीजिए, सात सात चौदह पर आता है एन, एन और जी के बीच का भी अंतर जो आता है सात आता है। वैसे ही करना है, ये दोनों के बीच का अंतर सात है, एफ और एक और संख्या लीजिए जिसके बीच का अंतर सात आ जाएगा, तो एफ और एम के बीच का अंतर जो आएगा सात आएगा, क्योंकि ये छह पे आता है और ये तेरह पर आता है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बोर्ड पे देखते रहिए। ये क्यू सत्रह पर आता है और ये आठ पर आता है, ठीक है। ये दोनों के बीच का जो डिफरेंस है, ये दोनों का बीच का जो डिफरेंस है नौ का है। ये एल आता है और एल में आप नौ जोड़ दो, एल में नौ जोड़ दो, यानी बारह नौ कितना आता है भाई, बारह पर आता है एल और बारह में नौ जोड़ दो तो बारह नौ कितना होता है इक्कीस, इक्कीस पर यू आता है, आंसर तैयार। ये डी आता है उतना ही देर है, डब्ल्यू और ओ पंद्रह, ये आता है तेईस पर और ये आता है पंद्रह पर, ये दोनों के बीच डिफरेंस आठ का है। आप ये आता है चार में आठ जोड़ दो, आठ चार बारह, बारह पर कौन आता है, एल आंसर तैयार।
ये कह रहा है पी सोलह पर आता है, बोर्ड पे देखिएगा, पी आता है सोलह पर और ये आता है ग्यारह पर, ये दोनों के बीच का अंतर पाँच है। ये बीस आता है, बीस में पाँच जोड़ दो, बीस पाँच पच्चीस हो जाएगा। वाई कहीं ना कहीं आपका आंसर दिया रहेगा, वाई कहीं ना कहीं आपका आंसर दिया रहेगा। तो आप लोग ये सीख गए होंगे। अगर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा तो नेक्स्ट वीडियो भी आएगा, आप लोग उसका इंतजार कीजिए, बेहतरीन तरीका से समझ में आएगा। हम उम्मीद नहीं, पूरे विश्वास के साथ कर रहे हैं कि जो चैप्टर हम आपको पढ़ा देंगे तहे दिल से, आपको ईमानदारी से बता रहे हैं, उससे बेहतरीन कुछ भी नहीं हो सकता, उससे परफेक्ट आपको समझ में कहीं भी आने वाला नहीं है। इसलिए आप लोग एक बार पूरे चैप्टर को एकदम अच्छे से पढ़िए, सारे टाइप को अच्छे से पढ़िए, बिल्कुल आपको समझ में आएगा और बिल्कुल आपको सफलता मिलेगा, पूरे लाइफ आप खुशहाल रहेंगे। तो मेरे दोस्त आज यही तक, आगे कल के वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, आज यही तक।